असलाम अलेकुम वीवर्स कैसे हैं आप सब उम्यद करती हैं आप सब ठीक होंगे खरो आफियसे होंगे तो जी आज में आप लोगों के साथ जैसे कि आप देख रहे हैं जेट की जो संस्क्रीन है उस पर अपना रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं और आप को यह प्रताओंगी कि यह जेड ब्रैंड है कितना हॉन अपने प्रोडक्ट को लेके और जो कुछ इन्होंने मैंशन किया है या क्लेम किया है यह उस पर पूरा उतरते भी है यह जस ऐसे ही इन्होंने एक फेक हाइप क्रियेट की हुई है तो चलते हैं वीडियो की तरफ त इसके अंदर हाइलोनिक एड है यह साज़ची इनकी कलेम्स हैं यह तर्माटोलोजी के लिए टेस्टीट हाया मैंशन है इसके इलवा जी है इनकी इक्सपारी ड़ेट मैंशन है और 50 अमल प्रोडक्ट है इसके अंदर उसके बाज यहां इसके तमाम इंग्रीडियोंट इंग्रीडियंट्स आप लोगों को ऐसे नजर नहीं आएंगे इसलिए मैं इसकी पिक्चर खींचने के पाद पेस्ट कर दूँगी विडियो में ताके आप असानी से पढ़ लें की इंग्रीडियंट्स की बात करते हैं इसके जो वेबसाइट पर जो है इसके तमाम इंग्रीडियंट्स मैंशन नहीं है आज चलें सबसे पहले हाँ इसके क्लेम्स की बार में बात कर ली जाए इन्होंने क्लेम किया कि एक मिनरल संस्क्रीन है तो इसके अंदर titanium dioxide एड़ किया गया है लेकिन इसके अलावा इन्होंने और भी दो filter एड़ किये हैं UV filters उनमें से एक जो है वो photostable भी है और काफी ज़द आच्छी protection पर वाइट करता है लेकिन वो दोनों जो हैं वो chemical sunscreens है तो ये इसलिहां से मुकमल तोर पर mineral sunscreens तो ना हुई इसको hybrid sunscreens कहते हैं इनको यह mention करना चाहिए था कि ये hybrid sunscreens है ना कि एक mineral sunscreens है Secondly, बात की जाए कि इन्होंने यहां तकरीबन all skin type को इसको recommend किया हुआ है इन्होंने ये mention किया है कि तमाम लोग इसको use कर सकते हैं लेकिन मेरे ख्याल के मताबिक इसको तमाम लोग use नहीं कर सकते क्योंकि इसके अंदर बहुत जादा high quantity में fragrance add है ठीक है आप इसके ingredients में पीछे पड़ भी सकते हैं इसमें काफी जादा fragrance है जो कि बहुत जादा irritating है बास कात होता है कि माइल सी fragrance कोई brand डाल देता है जो कि toleratable होती है लेकिन ये जो है इन्होंने बहुत जादा तेज fragrance add की है जो कि बहुत irritating है बाहराल इसके अंदर oils भी add है इसलिए हाँ से ये जो है oil skin वालों के लिए भी suitable मुझे नहीं लगती मुझे लगता है इसकी जो consistency है वो काफी जादा ठीक है और ये जो है आपके जो face पर जब इसको apply करते हैं तो फोरण sweating होने शुरू हो जाती है जिसकी वज़ए से जो है मुझे बहुत उल्चन होती है इसको लगाने के बाद हलना कि मेरी skin dry है मुझे तो लगा कि उल्चन नहीं होनी चाहिए लेकिन ये कि मुझे काफे जादा जो है ये ठीक लगी है इसके लवा इसके अंदर इन्होंने vitamin C, vitamin E, acid might add किया है लेकिन वो ingredient list में काफे जादा नीचे है और तकरीबन आप समझ लें के जो last ingredients हैं उनमें से कुछ ingredients में से वो है तो इसका मतलब ये है कि इसमें बहुत जादा कम quantity है इन तीनों ingredients की जो के बहुत अच्छे हैं ठीक है उसके बाद जिसके अंदर hyalonic acid है जो कि इसका plus point है overall जो ingredients हैं ठीक ठाक हैं बहुत जादा अच्छे नहीं कहूंगी इसलिए हास है कि जो इन्होंने अंदर fragrance add कर दी है और इसको fragrance free नहीं रखा sunscreen को बाहर जाते हुए reapply करना होता है और फिर इतनी जादा strong fragrance जो है वो आपको irritate कर सकती है तो इसको purchase करते हुए यह चीज आप mind में रखिएगा बाराल fragrance वाले products जो है मैं बिल्कुल भी recommend नहीं करती क्योंकि fragrance जो है आपकी skin पर sensitivity जो है create करती है अगर आपकी skin अभी sensitive नहीं भी है तो वकत के साथ आपकी skin जो है वो sensitive हो जाएगी जैसे जैसे आप ऐसे products use करेंगे तो better यह है कि आप ऐसे products को ignore ही करें so मैं personally इसको ignore करती हूँ मैं इसको डिपर चीज नहीं नहीं करूंगी लेकिन फिर भी एक affordable जो है यह option है पाकिस्तान में available है six-seven hundred के round about इसके प्राइस है डीसी charges के without पता आ रही हूं मैं आपको okay क्योंकि मैंने आपको इसके तमाम अच्छी और बुरी बाते पता दिया तो फिर भी आप मैंसे अगर कोई छीजित करने के लिए गाख आपको देए बाघर नहीं हों कि बाहर Peng और तो यह दोशान है की जो तो छ फेस को तरह हो च्क जाद़ एब करने के बाद ही इसको एक और प्लाइ करने के पाद इसको प्लीट है और जाए कि पी जब इसको आपने को मैं यह रेकमेंड नहीं करूंगी नॉर्मल टुट्राइ स्किन वाले इसको ट्राइ आउट कर सकते हैं क्योंकि यह अफोर्डेबल है पाकिस्तान में सानी से मिल जाती है इसमें जो तीन किसम की यूवी फिल्टर यूज हुए है जिसमें टाइटाइनियम डियोकसाइड और वाइट कॉस जरा भी नहीं करती अच्छा मैं फैन इस वक्त आफ करके बैठी हुई हूं और इसको जब मैं अपलाय कर रही हूं तो आप देख सकते हैं मेरे हैंड पर फोरन ही ओईलीनस आ गई है ठीक है इसको फोरन इब्जॉब करने के बाद मैं आप लोगों को दिख स्टार्टिंग स्टार्ट हो गई है जबकि इस हैंड पर जो बिल्कुल भी स्वेटिंग नहीं किया ठीक है उमीद करती है आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा बैल आइ कर दो